डीपी शास्त्री जी, मेरा एक सवाल यहाँ पर यह है कि आप होली के दिन लोग मांस मदिरा का प्रयोग भी करते हैं, होली खेलते हैं, पार्टीज में जाते हैं, तो ऐसा करना क्या आपके जीवन में किसी तरह की परेशानी ला सकता है? क्या इसे हम अशुभ कह सकते हैं?
नहीं, सनातन धर्म में त्याग किया गया है। होली पर्व में राग, द्वेष, बैर भाव सब मिटा देना चाहिए, उसके साथ ही होली पर्व मनाना चाहिए। ये महापर्व है, ये शांति का एक संदेश देता है, शांति का प्रतीक है, आनंद है। देवी देवता इत्यादि भी इसे मनाते हैं।
डीपी शास्त्री जी, जी जी, आपका ऑडियो ऑडियो अगर आप थोड़ा सा दुरुस्त कर लें, आपकी आवाज़ थोड़ी सी कट रही है, उसको आप अगर ठीक कर लें तो मैं वापस लौटती हूँ आपके पास।
जी, ये
अरविंद जी, उपायों के बारे में बात कर लेते हैं, चूंकि आपने बताया क्या कुछ किया जा सकता है, तो होली के दिन ही आप बता दीजिए कि क्या कुछ उपाय तमाम परेशानियों को दूर करते हुए, छोटे छोटे उपाय।
जी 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 देखिए, उपाय तो ऐसा है कि काफ़ी सारे ऐसे उपाय हैं जिनको आप छोटे-छोटे उपाय कर लेंगे तो बहुत ही आपके जीवन में जो है वह आपके लिए सुखद रहेंगे और परेशानियों से जूझ रहे हैं तो आप उन परेशानियों से बाहर निकल के आएंगे।
जी।
देखिए, होलिका का पूजन वैसे ही आप करें जैसे कि जो है भगवान का पूजन करते हैं। होलिका माँ के यहाँ आप जा करके विधिवत अपनी थाली को पहले सजाएं और जैसे भगवान की पूजा के लिए थाली सजाते हैं, जो भी आप घर में अपने जो है पकवान आपने बनाया हो, रोली मोली अगरबत्ती आदि आप जो है धूप दीप कपूर आदि चीजें सारी कुछ आप अपने थाली में सजा लें और फिर जाकर के माँ होलिका के यहाँ विधिवत आप पूजन करें। वहाँ पे सबसे पहले जल डालें, जल के बाद गंगा जल डाल करके उस जगह को पवित्र करके पूजन करें और अपने घर के जो व्यक्ति हैं उनका कुछ उतारा भी कर लें। देखिए, किसी न किसी हर व्यक्ति को कुछ ना कुछ शारीरिक कष्ट, कुछ ना कुछ परेशानियां, किसी को व्यापार से संबंधित, किसी को जॉब से संबंधित, किसी को शारीरिक पीड़ा आदि आदि चीजें हैं। तो कुछ चीजें हैं जिनका उतारा करके आप डालेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जैसे कि लौंग का जोड़ा हो गया, आटा जो आप चालते हैं उस वो चौकर हो गया, आपकी तीनों प्रकार की सरसों हो गई और उसके अलावा यदि आप बहुत ज़्यादा कुछ परेशान हैं तो एक नारियल ले लें, नारियल का भी आप जो है उस में जो है डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें शरीर से उतार लें और उसके बाद जो है जब आप पूरा पूजन कर लें सब कुछ, बाद में आप जो है इस चीज़ को वैसे उचित तो ये होगा कि जिस टाइम पे होलिका का दहन हो रहा है उस टाइम पे आप डालें तो बहुत अच्छा होगा। आपने भी थोड़ी देर पहले डीपी शास्त्री जी से जो प्रश्न किया था उसके विषय में बता दूं कि उस चीज का ए, हमारे सनातन जी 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 ता, तामसिक पदार्थों के।
जी, तामसिक पदार्थों के सेवन के बारे में। जी
हमारे धर्म शास्त्र में यानी सनातन धर्म में उस चीज का तो एक मैं क्या कहूं, नाम लेना भी महापाप कहा गया है। जो व्यक्ति इसका दारू है, मीट है आदि मांस का सेवन करते हैं, उसका यहाँ पे मुझे बताना और कहना ये भी मेरे लिए पाप होगा, क्योंकि आप किसी की भी हत, जीव हत्या करके और उसको खा रहे हैं, इससे बड़ा आप पाप और कुछ नहीं कर सकते। ये सबसे महापाप है। और रही बात जो तामसी प्रवृत्ति को पीते हैं, वो भी क्या शराब क्या है, सड़ा हुआ जल है, और उस सड़े हुए जल को जब हम पान करते हैं तो हमारी मति, हमारी बुद्धि, हमारा विवेक उसी प्रकार सड़ जाता है जैसे वो सड़ा हुआ जल है। और इसको पीने के बाद व्यक्ति की मन मस्तिष्क में क्या विचार उत्पन्न होंगे? कभी भी सात्विक विचार उत्पन्न नहीं हो सकते। वह व्यक्ति कभी भी सात्विक भावनाओं में नहीं आ सकता। यदि जिसको अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त करना है, क्योंकि यह जीवन तो ऐसा है कि जैसे आपकी कुल्फी है ना, कुल्फी पिघल रही है, उसी प्रकार हर क्षण यह जीवन पिघल रहा है, हर क्षण यह जीवन पूरी तरह से नष्ट हो रहा है। इस पल को आप जितना अत्यधिक भगवान के चरणों में लगा दें, अपने अच्छे कर्मों में लगा दें, आप धन्य हो जाएंगे। क्योंकि जीवन कहते ना कि बारंबार बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा। ये बाबा ने मानस में कहा कि बड़े भाग्य से मानुष तन मिलता है, और उसमें भी आप सुयोग बुद्धिजीवी और स्वस्थ निरोग जब होते हैं, ऐसे में यदि आपने अपना जन्म बिगाड़ लिया इन चीजों को खा पी करके, तो इससे बड़ा कृतघ्न और निकृष्ट आपके चौरासी कोटि योनियों में नहीं हो सकता।
जी।
तो मेरी तो हाथ जोड़ के हर व्यक्ति से प्रार्थना ये रहेगी कि इस तरफ खाना पीना तो बहुत बड़ी बात है, आप अपनी कल्पना तक ना ले जाएं। अपने जीवन को धन्य बनाना है तो सात्विक रूप से जीवन व्यतीत कीजिए और बड़े अच्छे से यह जो है अपना जीवन धन्य कीजिए। कहते हैं ध्रुवो जन्म मृतस्य चा, जिसने जन्म लिया है वह मृत्यु तो सुनिश्चित है। आज जैसे मैं यहाँ लाइव में बोल रहा हूं, मैं यहां से बोल करके घर तक सुरक्षित जा पाऊंगा या नहीं जा पाऊंगा, आगे जीवन में क्या होगा या नहीं होगा वो सुनिश्चित नहीं है, लेकिन जिस क्षण हमारी मृत्यु है वह क्षण सुनिश्चित है, उसमें एक पल भी आगे पीछे नहीं हो सकता। तो इस जीवन को यदि धन्य करना है तो आप इस त्योहार का सहारा लेकर के इन चीजों का पान बिल्कुल ना करें और बिल्कुल भी ना खाएं। यदि पान करते हैं, खाते हैं, तो खैर तत्काल तो कुछ नहीं आपको पता चलेगा, लेकिन ये हमारा जीवन जो है आज जो कुछ पा रहे हैं वो पिछले जो है समय का कर्म है, और आगे जो हम पाएंगे वो इस समय का कर्म होगा।
जी।
तो बिल्कुल भी ऐसा आप ना करें, सात्विक ढंग से पूजन करें, मां होलिका का आशीष प्राप्त करें, नरसिंह भगवान का आशीष प्राप्त करें, प्रहलाद का आशीष प्राप्त करें और अपने घर परिवार के साथ कुशल से अपना जीवन व्यतीत करें।
जी।
जी, बहुत खूब अरविंद शुक्ला जी।